नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और तैयारी भी बहुत ज़ोरों शोरों से चल रही होगी। और इसी तैयारी को चार चांद लगाने के लिए हम उपस्थित हो चुके हैं आपके सामने। और ये क्लास रोज़ डेली जो है रात को 8 बजे आपको मिलती है। और आज जो हमारी क्लास है भारतीय संविधान की क्लास नंबर 4 है। और इससे पहले हम 3 क्लासें करा चुके हैं और ये चौथी क्लास हमारी है। बिल्कुल सीरियल से हम जिस प्रकार से लक्ष्मीकांत जैसी बुक हैं, बहुत बड़ी बड़ी एन सी आर टीज़ बुक हैं जो आप एन सी आर टीज़ का निचोड़ दिया है 6 एंड 12 एन सी आर टी का और प्लस लक्ष्मीकांत, हम इन सभी बुकों को एक साथ करके कॉम्बो तरीके से हम इनको आपको एक कंबाइंड नोट्स आपको प्रोवाइड करा रहे हैं अपने माध्यम से। ठीक है, तो आज जो हमारी क्लास है वो है हमारी भारतीय संविधान की विशेषताएं। यानी कि अभी यूपी पैट का एग्ज़ाम हुआ था और उस एग्ज़ाम में जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछा था। तो सबसे पहली बात है कि आपको ये सारी विशेषताएं पता होनी चाहिए कि जब आप भारत के नागरिक हैं और भारत के संविधान के अनुसार आप भारत के संविधान में आस्था रखते हैं और भारत के संविधान को मानते हैं, तो उसी के चलते आप लोगों को भारतीय संविधान की विशेषताओं के बारे में पता होना चाहिए, जिससे कि आप किसी व्यक्ति को अपने भारतीय होने का गौरवान्वित लक्ष्य और गौरवान्वित महत्व बता सकें और आप भी अपने ऊपर प्राउड फील करें कि हम एक ऐसे देश के संविधान को अपनाते हैं, एक ऐसे देश में निवास करते हैं जिसके संविधान में इतने प्रकार की विशेषताएं हैं। तो हमें ये पता होना चाहिए कि विशेषताएं क्या प्रकार की हैं। ठीक है, तो हम उन्हीं विशेषताओं पर बात करेंगे, क्योंकि अभी तक क्या हुआ है, कल जो हमारी क्लास थी वह क्लास थी संविधान सभा का गठन और संविधान सभा के गठन के बाद में संविधान का निर्माण किस तरीके से किया गया था, और फिर उसके बाद भारतीय संविधान सभा की जो बहुत महत्वपूर्ण बड़ी समितियां थीं उनके अध्यक्ष और छोटी समितियां थीं उनके अध्यक्ष। हम इतना कुछ जो है अभी तक आपको बहुत 3 क्लासों में जो है परिचय सब लगा अभी तक शुरू का हम बता चुके हैं। आज हमारी चौथी क्लास है और जो भारतीय संविधान की विशेषताओं को लेकर जो है बहुत महत्वपूर्ण हो सकती है। ठीक है, अब हम सबसे पहले बात करते हैं भारतीय संविधान की पहली विशेषता क्या है। तो हम सबसे पहली विशेषता में अगर पहली विशेषता में कहें तो हम कह सकते हैं विस्तृत संविधान। विस्तृत संविधान, और इसी विस्तृत संविधान को हम क्या लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, सबसे बड़ा लिखित संविधान। क्या लिख सक-, कह सकते हैं, सबसे बड़ा लिखित संविधान, हम ये बात कह सकते हैं इस चीज़ को। अब देखिए क्या है विस्तृत संविधान, ये एक विशेषता है, यानी कि भारत में दो प्रकार के संविधान हैं, एक लिखित और एक अलिखित। ठीक है, अरे बात सुनो, उसमें लिखित संविधानों में भी हमारा सबसे बड़ा लिखित संविधान हमारा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इसमें ही मूल संविधान की, अगर हम मूल संविधान की हम बात करते हैं तो मूल संविधान में जिस समय पर हमारा संविधान लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को, तो उस समय तक की अगर हम बात करें, उस समय तक की अगर हम बात करें तो उस समय पर हमारे संविधान में जो था वो तीन सौ तो आर्टिकल थे, तीन सौ पचानवे आर्टिकल, बाईस भाग, आठ अनुसूची, आठ अनुसूचियां थी, आठ अनुसूची थी। जबकि आज अगर हम आज वर्तमान में, अगर आज हम वर्तमान में देखें, वर्तमान में तो लगभग 470 आर्टिकल, 470 आर्टिकल, 25 भाग, ठीक है, 25 भाग, 12 अनुसूची, ठीक है, और 22 भाषाएं, 22 भाषाएं। जबकि यहाँ पर जो भाषाएं थीं वो कितनी थीं? वो 14 भाषाएं थीं। कितनी भाषाएं थीं? 14 भाषाएं थीं। तो ये हुआ है, यानी कि इसमें हम अगर बात करें कि अनुसूची कौन कौन सी जोड़ी है तो 9, 10, 11, 12 ये अनुसूची जोड़ दी गई हैं। 9, 10, 11, 12 अनुसूची जोड़ दी गई हैं, ठीक है भाई। नौवीं अनुसूची जो है जोड़ी गई थी वो पहले संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ी गई थी। दसवीं अनुसूची बावनवीं संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ी गई थी। ग्यारहवीं अनुसूची जो थी वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ी गई थी और बारहवीं अनुसूची चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ी गई थी। अगर हम यहाँ ही करते हैं बात तो, तो यानी कि दस, नवी, दस, ग्यारह और बारह ये अनुसूची जोड़ी गई। अगर हम भाग की बात करें इसमें, अगर हम भाग की बात करें तो बेटा क्या जोड़ा था? चार ए जोड़ दिया गया है, ठीक है, चार ए इसमें जोड़ा है, चार ए का तो तुम्हें पता होगा, ठीक है। फिर नौ ए जोड़ दिया गया है, नौ ए जोड़ दिया गया है, नौ बी जोड़ दिया गया है और आपका चौदह ए जोड़ दिया गया है। तो बाईस और चार अगर हम बात करें छब्बीस, बाईस और चार अगर हम करें छब्बीस, तो यहाँ पर भाग सात हटा दिया गया था। कौन सा भाग हटा दिया गया था? भाग सात। तो भाग सात हटाया गया, ठीक है, तो भाग सात हटा दिया गया और ये चार भाग इसमें जोड़ दिए गए। चौथा भाग, चौथे का ए जो जोड़ा गया वो कब जोड़ा गया? वो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया। नौ ए जो जोड़ा गया वो जोड़ा गया बयानवे में, यानी कि चौहत्तरवां संविधान संशोधन बयानवे में। नौ बी जो जोड़ा गया सत्तानवे संविधान संशोधन दो हज़ार ग्यारह में जोड़ा गया। और चौदह का ए जो जोड़ा गया था ये जोड़ा गया था अट्ठाईसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया था, ठीक है, अट्ठाईसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया था। तो इस तरीके से हमने अब ये इतनी जानकारी यहाँ से करी। पहली जानकारी हमारी क्या होगी कि विस्तृत संविधान, ठीक है भाई, पहली जानकारी क्या हुई हमारी यहाँ से? विस्तृत संविधान, ठीक है भाई। तो पहली विशेषता जो हो गई हमारी ये हो गई। आप इन, इन्हें नोट करते रहना सारी विशेषताओं को, ठीक है, जितनी विशेषताएं हम प्रत्येक विशेषता के बारे में जो है आपको बात करने वाले हैं, ठीक है भाई, प्रत्येक विशेषता के बारे में जो हम बात करने वाले हैं। चलिए ऐसा करते हैं, अब दूसरी विशेषता की तरफ लिख देते हैं। दूसरी विशेषता क्या? तो दूसरी विशेषता विभिन्न स्रोतों का विस्तार। दूसरी विशेषता क्या है? विभिन्न स्रोतों का, विभिन्न स्रोतों का समन्वय।
विभिन्न क्या है स्रोतों का क्या हो गया समन्वय, ऐसे कह सकते हैं संचार। ये क्या है, विभिन्न स्रोतों का संचार भी कह सकते हैं। यहाँ पर ये सब प्रयोग कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादा डिफिकल्ट सब अगर हम करते हैं तो आपको समझ में आते नहीं, फिर आप बोलते हो किस तरीके से। तो यहाँ पर क्या है, पहली बात ये कि जो हमारे संविधान में है, हमारे संविधान में एक तो भारतीय शासन, भारतीय शासन अधिनियम अधिनियम 1935, 1935 का संग्रह और प्लस, और अगर हम बात करें प्लस विदेशी स्रोत, विदेशी स्रोत, स्रोत ये है मिलकर बना हुआ, ठीक है। तो अब विदेशी स्रोत में अगर हम बात करें, अगर हम बात करें तो दार्शनिक, दार्शनिक संविधान या दार्शनिक स्रोत जो लिए गए हैं वो कहाँ से लिए गए हैं। अगर हम बात करें दार्शनिक स्रोत जो होते हैं, जैसे मूल अधिकार हो गया, राज्य के नीति तत्व हो गए, ये सब दार्शनिक स्रोत होते हैं। तो दार्शनिक स्रोत में जो हिस्सा लिया गया है वो कहाँ से लिया गया है, अमेरिका से। कहाँ से लिया गया है, अमेरिका से, ठीक है। ये अलग कुछ आपका एक क्लास बनेगी कि भारत संविधान के स्रोत, वो अलग ही क्लास होनी है, उसमें एक एक बात करेंगे। फिर अगर हम बात करें राजनीतिक, राजनीतिक स्रोत जो हमने लिए हैं वो कहाँ से लिए हैं, ब्रिटेन से। अधिकांश कहाँ से लिए हैं, ब्रिटिश संविधान से लिए हैं। अधिकांश कहाँ से लिए, ब्रिटिश संविधान से। और अन्य, अन्य देशों ने भी योगदान दिया है, अन्य देशों ने भी योगदान दिया। जैसे कि हमारा यहाँ पर हो सकता है, अगर यहाँ, यहाँ तो हम आयरलैंड भी लिख सकते हैं, आयरलैंड, ठीक है, हम अमेरिका आयरलैंड दोनों लिख सकते हैं, मगर यहाँ पर क्या हो सकता है, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, दूसरे में हम कनाडा, तीसरे में अगर हम लिख सकते हैं तो जर्मनी, जर्मनी, ठीक है। फिर हम लिख सकते हैं चौथे पर तो ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, तो इस तरीके से इत्यादि। इस तरीके से हमने जो है विभिन्न स्रोतों का संचार भी है हमारा संविधान, यानी विभिन्न स्रोतों का संचार भी है, जिससे कि भारतीय शासन अधिनियम 1935 और विदेशी स्रोतों से मिलकर ये बना है। जब आप इसे लक्ष्मीकांत में पढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आने का क्या है ये, और आप अधिकांश बच्चे जो है इस टॉपिक को छोड़ देते हैं, इसको छोड़ देते हैं क्योंकि ये उनके बच्चों के याद नहीं होता। क्यों नहीं याद होता? क्योंकि उनको लैंग्वेज समझ में आती नहीं। तो आज हम आपको लैंग्वेज पूरी बताएंगे क्या है इसमें। तो हमारे संविधान में दूसरी विशेषता क्या है कि विभिन्न स्रोतों का संचार है, ठीक है भाई। तीसरा जो है यहाँ पर मूल अधिकार है, यानी कि क्या है हमारे मूल अधिकार है, ठीक है भाई। हमारा तीसरी विशेषता क्या है कि मूल अधिकार है। तीसरी विशेषता क्या है, मूल या मौलिक अधिकार, ठीक है भाई, मूल या मौलिक अधिकार। चौथी विशेषता जो हमारी वो क्या है, वह राज्य के, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। और पांचवी जो है विशेषता वो क्या है, मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य। अब आप सोच रहे हो कि मैंने इन सब सबको एक साथ क्यों लिखा, मैं इन सबको क्योंकि समझाना इन पर पड़ेगा आपको, ठीक है भाई। देखिए ये कहाँ से है, ये भाग तीन में है। कहाँ पर है ये? भाग तीन में है। ये कहाँ पर है? ये भाग चार में है संविधान में। और ये जो है आपका भाग चार के ए में है। कहाँ पर है? भाग चार के ए में। इनकी संख्या जो है, अगर हम मूल कर्तव्यों की बात करें तो इनकी संख्या जो है वो कितनी हो चुकी है? ग्यारह। कितनी हो चुकी है? ग्यारह। राज्य के नीति तत्व की अगर हम बात करें तो आर्टिकल आर्टिकल इक्यावन, आर्टिकल यानी कि छत्तीस से आर्टिकल इक्यावन तक है। आर्टिकल छत्तीस से इक्यावन तक है। अगर हम यहाँ बात करें इनकी संख्या जो है वो आर्टिकल आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक है। कहाँ तक है? आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक है। ठीक है भाई, अरे बात समझे। देखिए मूल का अधिकार क्या होते हैं? मूल अधिकार हमारे ये हैं, हमारे मतलब संविधान की विशेषता है कि मूल अधिकार जो है हमें छः छः प्रकार के मूल अधिकार हैं। कितने प्रकार के अधिकार हैं हमारे? इनकी संख्या कितनी है? इनकी संख्या कितनी है? छः, यानी कि छः प्रकार के मूल अधिकार हैं। ठीक है, छः प्रकार के मूल अधिकार हैं। ठीक है, ठीक है। अब देखिए क्या है, एक हमारा जो है वह है समानता का अधिकार, दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है, दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, फिर है शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है, फिर आपका है धर्म की स्वतंत्रता, फिर है सांस्कृतिक स्वतंत्रता, फिर है संवैधानिक उपचार की स्वतंत्रता। इस तरीके से जो है हमें जो है कितने प्रकार के संविधान की मतलब हमारे कितने प्रकार के मूल अधिकार हैं, तो छः प्रकार के हमारे मूल अधिकार हैं। ठीक है, तो हमारी ये भी एक विशेषता है कि कितने प्रकार के, छः प्रकार के मूल अधिकार हमारे पास हैं। ठीक है, राज्य के नीति तत्व ये हमारे क्या हैं, ये भी हमारे राज्य के नीति तत्व हैं और मूल कर्तव्य। अब देखिए मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि क्या है, इनके अलग अलग लेक्चर आएंगे, अलग अलग क्लास आएंगे जिनको हम आपको आराम से आराम से पढ़ाएंगे। वहाँ पर आज आज हम इसकी बात ज़्यादा नहीं छेड़ेंगे। क्यों क्यों नहीं छेड़ेंगे? क्योंकि आपको ऐसा लगेगा फिर इन्हीं को पढ़ना पड़ जाएगा। तो मैं आपको बताता हूँ मूल अधिकार क्या है। मूल अधिकार केंद्र सरकार से, केंद्र सरकार से कोई भी नागरिक, भारत का प्रत्येक नागरिक जो है केंद्र सरकार से अपने अधिकारों को मांग सकता है। ठीक है, यानी कि अब ये देखिए हमारी जिम्मेदारी है, हमारी अधिकार है सरकार से अपने अधिकारों को मांगना। ठीक है, यानी कि नागरिक को एक अधिकार दिया गया है, ठीक है, नागरिक को अधिकार दिया गया है अपने अधिकारों को मांगना सरकार से, और सरकार की जिम्मेदारी है कि नागरिक को वो अधिकार दे। ठीक है, ये हो गई केंद्र सरकार की बात। ठीक है, राज्य के नीति तत्व क्या है कि प्रत्येक राज्य के नागरिक को उस राज्य की जिम्मेदारी है कि वो उसके नीति निर्देशक तत्वों को, उसके तत्वों को, उसके जो योग्य तत्व हैं उनको अधिकार दे, उनको क्या करे, उनको अधिकार दे। समझ गए नहीं? इस बात को थोड़ा सा याद रख लेना। ठीक है, उनके अधिकारों को दे। जैसे कि मान के चलिए प्रत्येक नागरिक, जब भी कोविड नाइन्टीन हुआ था तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक घोषणा कर दी थी कि प्रत्येक राज्य की जिम्मेदारी है कि वह अपने राज्यों को मतलब स्वस्थ एवं स्वच्छ तरीके से नज़र रखे और प्रत्येक आदमी को जो है, प्रत्येक आदमी को जो है राशन दे और कोई भी आदमी भूखा ना मरे, कोई भी आदमी भूखा ना मरे। अगर भूखा मरा तो अधिकारी नपेंगे। तो योगी जी ने, योगी जी ने उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी जी ने भी कह दिया था, अगर मेरे राज्य में किसी व्यक्ति की भूखे, भूख के कारण अगर मौत होती है तो अधिकारी नपेंगे, ठीक है। तो जिम्मेदारी किसकी होगी? राज्य की। तो व्यक्तियों को राज्य से मिलने वाले अधिकार है, ठीक है। अब ये हुआ, क्या हुआ कि संविधान बनाते समय एक बात हुई, संविधान में दो जिम्मेदारी दे दी, यानी कि मूल अधिकार दे दिए, राज्य के नीति तत्व दे दिए, ये तो रख दिए, परंतु लोग इसका यूज करने लगे, यानी कि हम सरकार के ऊपर डिपेंड हो गए, यानी कि हम सरकार से मूल अधिकारी मांगने लगे, राज्य से भी राज्य के नीति तत्व मांगने लगे। तो सरकार ने सोचा, सरकार ने सोचा कि अब हम व्यक्ति की, भारत का जो नागरिक है, राज्य का जो नागरिक है, उसकी भी तो कोई जिम्मेदारी बनती है कि वो भी देश की संविधान की रक्षा करे, देश की रक्षा करे, सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करे। तो फिर भारतीय के ऊपर भी कर्तव्य बना दिए, भारतीय नागरिकों के ऊपर क्या बना दिए? कर्तव्य। और जब इसे जोड़ा गया बयालीस संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है भाई। तो ये नागरिक के कर्तव्य हैं जो सरकार, दोनों सरकारों के, राज्य सरकार और केंद्र सरकार के लिए हम काम करेंगे, ठीक है। और नीति निर्धारक तत्व जो है राज्य सरकार की जिम्मेदारी है जो नागरिकों के लिए करेगी, ठीक है। और मौलिक अधिकार जो है केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है जो कि देश की जनता के लिए करेगी। इस तरीके से समझ लीजिए अभी फिलहाल में इनको, ठीक है भाई। तो ये तीन हमारे यहाँ खासियत है, ये और किसी संविधान में, और किसी देश के संविधान में इस तरीके की ऐसी खासियत एक संविधान में नहीं है। यानी कि अमेरिका में अगर मूल अधिकार है, अमेरिका में अगर मूल अधिकार है तो वो आयरलैंड में मूल अधिकार नहीं है, समझ गए नहीं, आयरलैंड में मूल अधिकार नहीं है, ठीक है भाई। तो इस तरीके से याद रखना है। मगर भारत में जो है विदेशी स्रोतों से भारत को बनाने का एक कारण ये बन गया कि हमने सभी जगह से जो चीज़ हमारे लिए अच्छी लगी हमने सभी जगह से उठा ली, ठीक है। हमने क्या उठा ली, सभी जगह से इनको उठा लिया। तो इस तरीके से जो है हमारी ये तीन चीज़ पाँच हो गए हैं हमारे यहाँ से क्लियर। हमारे क्या हो चुके हैं यहाँ से, पाँच हो चुके हैं, ठीक है भाई। यहाँ से क्या हो चुके हैं, पाँच हो चुके हैं, हमारी पांच विशेषता हो चुकी हैं। आप बिल्कुल नोट करते रहना विशेषताओं को, ठीक है। चलिए अब हम छठी विशेषता जो है क्या है हमारी, हमारी जो छठी विशेषता है वो क्या है, एकात्मकता की ओर झुकाव के साथ। छठी क्या है, एकात्मकता की ओर, की ओर झुकाव के साथ, के साथ संघीय व्यवस्था, संघीय व्यवस्था। बेटा ये हो गई आपकी छठी, ठीक है, छठी। यानी कि, यानी कि अब यहाँ क्या है कि संघीय व्यवस्था की स्थापना करता है, यानी कि संविधान क्या है, भारतीय संविधान जो है वो क्या करता है, संविधान, संविधान जो कर रहा है वो क्या कर रहा है, संघीय सरकार की स्थापना की ओर कर रहा है, यानी कि संघीय, संघीय सरकार की स्थापना करता है। यानी कि इसका मतलब क्या है कि एकात्मकता की ओर झुकाव के साथ भी संघीय व्यवस्था, यानी कि हम एक तरफ झुकने के बाद भी हमें संघीय व्यवस्था हमने बना रखी है, यानी संविधान होने के बाद भी संविधान हमारा क्या कह रहा है, संघीय सरकार बनाने की बात कह रहा है। और संघीय सरकार बनाने का मतलब क्या है, लक्षण क्या है, इसके लक्षण क्या है, अब ये देख लो। संघीय सरकार किसे कहते हैं, जहाँ ये लक्षण होते हैं, मतलब क्या क्या लक्षण होते हैं, जब दो सरकारें होती हैं, दो सरकारें, तो हमारे यहाँ पर देखिए दो सरकारें हैं, एक तो राज्य की सरकार होती है और एक केंद्र की सरकार होती है, ठीक है भाई। तो दो सरकारें पहला लक्षण हो गया। दूसरा है शक्तियों का बंटवारा। दूसरा क्या होता है, शक्तियों का बंटवारा। दूसरा क्या होता है, शक्तियों का बंटवारा, ये भी लक्षण होता है, दूसरी शक्तियों का बंटवारा। फिर तीसरा लक्षण क्या होता है, लिखित संविधान। क्या है, लिखित संविधान, लिखित संविधान। तीसरा जो है द्विसदनात्मक, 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 ठीक है भाई। तीसरा क्या है, तीसरा क्या है, तीसरा हम कह सकते हैं संविधान को सर्वोच्चता। क्या कह सकते हैं, संविधान को सर्वोच्चता, संविधान को सर्वोच्चता, सर्वोच्चता, ये भी एक लक्षण है, ठीक है। और स्वतंत्र न्यायपालिका क्या है, स्वतंत्र, स्वतंत्र न्यायपालिका, ठीक है भाई, स्वतंत्र न्यायपालिका। आप छठे पॉइंट को समझ गए हो, एकात्मकता की ओर झुकाव के साथ भी संघीय व्यवस्था, यानी कि ये हमारे भारतीय संविधान की विशेषता है कि संविधान पूरा बनाने के बाद भी संविधान संघीय सरकार बनाने की बात करता है। और संघीय सरकार कैसे कहते हैं, ये भाग एक में आपको दिया गया है, जब भाग एक पढ़ाएंगे अब हम तो उसमें जब बताएंगे आपको उसको पूरी क्लियर, ठीक है। तो यहाँ क्या होते हैं लक्षण, संघीय सरकार के लक्षण क्या होते हैं, जहाँ पर ये वाले लक्षण हो, जिस देश में ये लक्षण हो वहाँ संघीय सरकार होती है। जहाँ पर ये लक्षण होते हैं वहाँ पर क्या होती है, संघीय सरकार होती है। क्या लक्षण होना चाहिए, दो सरकारें होनी चाहिए, शक्तियों का बंटवारा होना चाहिए, यानी राज्य और केंद्र में दोनों में, और लिखित संविधान द्विसदनात्मक होनी चाहिए, यानी कि द्विसदन यानी कि लोक, यानी दो सदन क्या होते हैं, उच्च सदन और निम्न सदन, ठीक है, उच्च सदन और निम्न सदन। और संविधान को सर्वोच्चता होनी चाहिए और स्वतंत्र न्यायपालिका किसी को दबाव में ना रहे ऐसी। अगर इतने सारे लक्षण होते हैं तो उसे हम कहते हैं संघीय व्यवस्था। और संघीय व्यवस्था कौन करती है, संविधान, और उसे कहते हैं हम एकात्मकता की ओर झुकाव के साथ भी संघीय व्यवस्था, ठीक है भाई। तो अब मुझे बताइए कि आप छह जानकारी कर चुके हैं, यानी कि छह प्रकार के हमारी जो है विशेषताओं का पता हमें चल चुका है संविधान में। क्लियर ना, क्लियर। <clears throat> अब एक आप लक्ष्मीकांत खोल के बैठ जाइए पूरी तरीके से और उसमें आप समझिए, आप उसमें समझिए एक एक चीज़ को। आप लक्ष्मीकांत पढ़ना छोड़ दोगे क्योंकि उसमें थ्योरिकल ज़्यादा दे रखा, हम आपको सीधी और बिल्कुल देसी और सरल भाषा में आपको हम बता पा रहे हैं बिल्कुल।
जैसी भाषा आप चाहते हो उसी भाषा में हम आपको बता रहे हैं, ठीक है भाई, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं सातवीं, सातवीं क्या है? नम्यता एवं अनम्यता। नम्यता एवं अनम्यता, यानी कि ये भी एक विशेषता है। सातवीं विशेषता क्या है? नम्यता और अनम्यता। तो पहला आप बताइए नम्यता का मतलब क्या होता है? नम्यता का नहीं पता बच्चों को, ठीक है। दूसरी बात है अनम्यता का नहीं पता क्या होता है, अनम्यता इसका नहीं पता। अगर लक्ष्य इनका नाम का पता नहीं होगा नम्यता और अनम्यता का, तो आप कैसे बताओगे विशेषता है ये, ठीक है, क्या विशेषता है ऐसा पता कर पाओगे? नहीं कर पाओगे ना। तो बेटा नम्यता जो कहते हैं वो कहते हैं लचीला। तो हमारा संविधान जो है क्या है? लचीला भी है, ठीक है, और सबसे ज़्यादा लचीला जो है वो क्या है? ब्रिटेन का, ठीक है। अगर हम बात करें अनम्यता का मतलब क्या होता है? कठोर। क्या होता है? कठोर। और ये कहाँ का है? अमेरिका का, ठीक है। मगर हमारे यहाँ पर जो है ये दोनों है, यानी भारत में क्या है? भारत में जो है दोनों प्रकार की व्यवस्था है, यानी कि लचीला भी है, ठीक है, और कठोर भी है, यानी कि नम्यता भी है और अनम्यता भी है। तो इस तरीके से भारतीय संविधान की एक ये विशेषता भी है कि भारतीय संविधान कठोर व लचीला दोनों प्रकार का है। भारतीय संविधान जो है कठोर व लचीला दोनों प्रकार का है, ये एक विशेषता है बेटा, इसको याद रख लेना, ठीक है। ये एक विशेषता हो गई हमारी, ये विशेषता, ठीक है। तो सात हमारी विशेषता हो चुकी है। <clears throat> आठवीं विशेषता की ओर चलते हैं। आठवीं विशेषता क्या है? आठवीं विशेषता है सरकार का संघीय स्वरूप। आठवीं विशेषता क्या है? सरकार का संघीय स्वरूप, सरकार का संघीय स्वरूप, ठीक है, ये भी एक विशेषता है। आठवीं विशेषता क्या है? सरकार के संघीय स्वरूप, ठीक है। मतलब क्या है, हमने अध्यक्षता, अध्यक्षता प्रणाली को नहीं स्वीकारा, अध्यक्षता प्रणाली, प्रणाली को हमने अस्वीकार कर दिया। क्या कर दिया है? अस्वीकार। बट कि ये है कहाँ की? ये कहाँ की है? ये अमेरिका की है। तो हमारे यहाँ अमेरिका की सरकार की तरह काम नहीं चलता। हमारे यहाँ क्या चलता है? हमारे यहाँ जो चलता है वो चलता है, हमारे यहाँ संसदीय तंत्र चलता है। कौन सा चलता है? संसदीय तंत्र, संसदीय तंत्र चलता है। और ये कहाँ पर है? इसे हम स्वीकार रहे हैं। क्या कर रहे हैं हम? स्वीकार रहे हैं। और ये कहाँ की है? ये ब्रिटेन की है। तो हमने जो स्वीकारा है वो क्या स्वीकारा है? ब्रिटेन की। यानी सरकार का जो स्वरूप है वो कैसा है? संघीय। और संघीय स्वरूप जो है वो कहाँ का है? ब्रिटेन का। संघीय स्वरूप जो है कहाँ का? ब्रिटेन का। अध्यक्षता, अध्यक्षता प्रणाली को हमने नकार दिया है। तो ये भी एक हमारी विशेषता है, ठीक है। और एक और बात, हमारे यहाँ पर जो है प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री सरकार है। कौन सी है? प्रधान मंत्रीय सरकार। कैसी सरकार है? प्रधानमंत्री सरकार। हमारे यहाँ प्रधानमंत्री के नाम से सरकार चलती है, ना कि राष्ट्रपति, क्योंकि राष्ट्रपति नाम मात्र का शासक होता है, जबकि प्रधानमंत्री जो होता है वास्तविक शासक होता है। ठीक है, वास्तविक शासक होता है प्रधानमंत्री। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर समझिए क्या होता है, यहाँ पर दो सदन होते हैं, निम्न सदन सदन यानी कि दो सदन, यानी कि निम्न सदन को बहुमत दल के नेताओं को वरीयता होती है। यहाँ पर किसको वरीयता होती है? बहुदल के, बहुमतीय दल के नेता, जैसे लोकसभा को या विधानसभा को, केंद्र में लोकसभा को और राज्य विधानसभा को, इन्हीं को सरकार बनाने की जिम्मेदारी होती है, इन्हीं को सरकार बनाने की जिम्मेदारी होती है। ठीक है, और मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के हाथ में, यानी मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री के हाथ में सरकार होती है वास्तविक शक्ति, जबकि नाम मात्र के केंद्र में होता है राष्ट्रपति और राज्य में जो होता है वो राज्यपाल होता है। ठीक है, तो ये हमारी एक विशेषता, ज़्यादा हम इस पर बात करने रहे क्योंकि क्लास बहुत बड़ी हो जाती है, इसलिए जितना आपके एग्जाम के लिए है भाई इतने को समझते चले जाओ। ठीक है, इतने को आप समझते चले आओ। तो हमने आठ प्रकार की जो है अभी विशेषता के ऊपर हमने थोड़ी सी डिस्कस कर ली है। ठीक है, आठ प्रकार की जो हमने विशेषता के थोड़े पर चर्चा कर ली है भाई। ठीक है, अब हमारी है नवी विशेषता, यानी कौन सी है? नवी विशेषता। नवी विशेषता क्या है? संसदीय संप्रभुत्ता, संसदीय संप्रभुत्ता, प्रभुत्ता एवं एवं न्यायिक सर्वोच्चता, एवं न्यायिक सर्वोच्चता, न्यायिक सर्वोच्चता, ये भी एक हमारी विशेषता है। ये भी क्या विशेषता है? भारतीय संविधान में क्या है? भारतीय संविधान में संसदीय संप्रभुत्ता भी है और न्यायिक सर्वोच्चता भी है। जबकि जबकि अगर मैं बात बताऊं क्या, यहाँ पर जो संसदीय संप्रभुत्ता है ये ब्रिटेन की है। कहाँ की है ये? ये ब्रिटेन की है, यानी कहाँ पर है ये? ये ब्रिटेन में। जबकि न्यायिक सर्वोच्चता जो है वो कहाँ पर है? अमेरिका में। ठीक है, अमेरिका में। जबकि भारत में जो है, भारत में जो है दोनों है, यानी कहाँ क्या है? भारत में ये दोनों है। भारतीय संविधान में क्या है? भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में दोनों चीज़ें हैं। तो अब बताओ कितना बढ़िया, क्या फ़ायदा हुआ हमारा? बहुत फ़ायदा हो गया ना संविधान बनाने का विदेशी स्रोतों से, विदेशी स्रोतों से फ़ायदा हो गया नहीं हुआ? ठीक है, बताइए। एक सेकंड रुको ज़रा, पानी पी लें, पानी उठा लाते हैं। ठीक है भाई, क्योंकि अभी तो क्लास चलेगी, अभी तो क्लास चलने वाली है भैया। तो क्या है भाई, देखिए हमारे यहाँ पर क्या है, नवी विशेषता जो है वो है संसदीय संप्रभुत्ता एवं न्यायिक सर्वोच्चता। तो संसदीय प्रभुत्ता जो है वो कहाँ पर है? ब्रिटेन में है, जबकि न्यायिक सर्वोच्चता जो है वो कहाँ पर? अमेरिका में। फिर भी भारतीय संविधान में दोनों चीज़ें हैं, तो ये फ़ायदा है ना, ये विशेषता हो गई ना भैया। ठीक है, हो गया जी ये, तो ये होगी दोनों विशेषता। ठीक, अब क्या है, ये हो गई हमारी नवी व्यवस्था, नवी। ठीक है, अब हम जो दसवीं बता रहे हैं, दसवीं बता रहे हैं, दसवीं क्या है? दसवीं जो है वो हमारी क्या है, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, यानी क्या है, एक धर्म निरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष राज्य, ठीक है। हमारा संविधान में क्या है, हमारा संविधान जो है एक धर्मनिरपेक्ष राज्य को बताता है। किसा बताता है? धर्मनिरपेक्ष राज्य को, यानी कि हमारे यहाँ पर किसी भी धर्म को मान्यता नहीं है, हमारे सभी धर्मों को बराबर की मान्यता है, ठीक है। यहाँ पर किसी भी धर्म को मान्यता नहीं है विशेष, जबकि यहाँ पर सभी धर्मों को जो है विशेषता है, ठीक है भाई। तो ये एक बात है, ठीक है। क्या है भाई इसमें एक और बात बताता हूँ, यहाँ पर, यहाँ पर एक बात और बता देते हैं क्या है, ठीक है। यहाँ पर एक बात और बताते हैं, क्योंकि ये जो है धर्मनिरपेक्ष शब्द है, धर्मनिरपेक्ष शब्द जो है ये बयालीसवां संविधान संशोधन, संविधान संशोधन, संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर में प्रस्तावना में जोड़ा गया था, प्रस्तावना में जोड़ा गया था। ये बात याद रख लेना, एग्जाम में आ जाती है, ठीक है। उसके साथ साथ देखिए धर्मनिरपेक्ष कौन कौन से आर्टिकल बताते हैं। आर्टिकल चौदह, आर्टिकल चौदह में जिक्र है इसका, आर्टिकल पंद्रह में जिक्र है, आर्टिकल सोलह में जिक्र है, आर्टिकल पच्चीस में जिक्र है, आर्टिकल छब्बीस में जिक्र है, ठीक है भाई। आर्टिकल छब्बीस में जिक्र है, आर्टिकल आपके सत्ताईस में जिक्र है, आर्टिकल सत्ताईस में जिक्र है, आर्टिकल अट्ठाईस में जिक्र है, आर्टिकल उनतीस में जिक्र है, आर्टिकल तीस में जिक्र है और आर्टिकल चवालीस। यानी कि ये धर्मनिरपेक्ष शब्द को आर्टिकल वरीयता देते हैं, यानी कौन धर्मनिरपेक्ष आर्टिकल की गारंटी देते हैं, ये आर्टिकल देते हैं। अगर आप कहो कि धर्मनिरपेक्ष नहीं है तो इन आर्टिकलों को पढ़ लो, पता चलेगा। देखो चौदह में क्या है, सभी नागरिकों के लिए बराबर कानून की सुरक्षा, समझ गए नहीं। क्या कहेंगे हम इसको, क्या कहेंगे, कानूनी सहायता, यानी कि कानूनी समान सहायता, किसके अंतर्गत, आर्टिकल चौदह के अंतर्गत। तो ये बता देगा आपको। पंद्रह में क्या है, धर्म लिंग जाति के आधार पर किसी में भेदभाव नहीं किया जाएगा, तो सबको बराबर बता दिया। सोलह में क्या है, अवसर की समानता, क्या है भैया, अवसर की समानता। सोलह में क्या है, अवसर की समानता। तो ये देख लीजिए, ये भी आपका बता देगा धर्मनिरपेक्ष शब्द को, यानी कि चौदह बता रहा है सबको कानूनी सहायता बराबर दी जाएगी, संरक्षण दिया जाएगा। पंद्रह में धर्म लिंग जाति वंश के आधार पर किसी को भेदभाव नहीं किया जाएगा, तो ये भी धर्मनिरपेक्षता को बता रहा है, किसी धर्म को वरीयता नहीं दी जा रही। फिर पच्चीस में क्या है, कोई भी व्यक्ति अपने धर्म को, किसी भी धर्म को मान सकता है और उसका यानी कि प्रचार प्रसार कर सकता है, ठीक है। तो सभी धर्मों को बराबर अधिकार है, ऐसा नहीं किसी भी एक धर्म को, सभी धर्मों को बराबर अधिकार दिया गया है। आर्टिकल छब्बीस में, आर्टिकल छब्बीस में जो है कि हर एक व्यक्ति जो है अपने धर्म के कार्यों का प्रबंधन कर सकता है, हर एक व्यक्ति अपने धर्म के कार्यों का प्रबंधन कर सकता है, ठीक है। ये हो गया यहाँ से, तो सभी आ रहा है ना यहाँ पर। आर्टिकल सत्ताईस में क्या है, आर्टिकल सत्ताईस में क्या है, करारोपण लागू नहीं किया जाएगा किसी भी धर्म पर, यानी किसी एक को नहीं। जैसे पता चला कि भारत में चौरानवे प्रतिशत हिंदू बात करते हैं तो केवल हिंदुओं को यहाँ पर आरक्षण मिलता या मुस्लिमों को यहाँ पर प्रताड़ित किया था, सिखों को प्रताड़ित किया था, ऐसा कुछ नहीं। सभी धर्मों पर जो है टैक्स देने की कर, करारोपण पर रोक है। क्या है, करारोपण पर रोक है, ठीक है। अट्ठाईस में अगर हम बात करें अट्ठाईस में, तो अट्ठाईस में है सरकारी, किसी सरकारी संस्था में जो है धार्मिक निर्देश, धार्मिक निर्देश नहीं दिए जाएंगे।
ठीक है, धार्मिक उद्देश्य नहीं दिए जाएंगे। उनतीस में क्या है, भाषा लिपि, अल्पसंख्यकों को अपनी भाषा लिपि का संरक्षण का अधिकार है, यानी कि किसी एक धर्म के नहीं, सभी धर्मों के अल्पसंख्यकों को जो है वो क्या है, अपनी भाषा लिपि का संरक्षण का अधिकार है। फिर क्या है, तीस में जो है, तीस में है सभी अल्पसंख्यकों को अपने शिक्षण संस्थान खोलने का अधिकार है, ठीक है। चवालीस में जो है वो क्या है, समान नागरिक संहिता, समान नागरिक संहिता। देखो इतने आर्टिकल जो हैं, इतने आर्टिकल जो हैं ये धर्मनिरपेक्ष राज्य को बताते हैं। किसको बताते हैं बेटा? धर्मनिरपेक्ष राज्य को बताते हैं, जो कि हमारा एक प्रकार की विशेषता है, ठीक है जी, हमारी एक प्रकार की विशेषता है। क्लियर इतनी बात? चलिए अब ग्यारहवीं विशेषता क्या है, वो छोटी सी याद रखना। ग्यारहवीं विशेषता मैं आपको सारी विशेषता बता दूंगा और अगर आपने याद कर ली तो आपका एक नंबर हो गया पक्का। समझना नहीं है, समझना एग्जाम में नहीं आता, आती है केवल विशेषता। तो ये तो मैं आपको समझा रहा हूँ, ये तो बोनस दे रहा हूँ आपको मैं यहाँ पर, ठीक है भाई। तो आपकी जो है दसवीं, सॉरी दसवीं जो विशेषता है, सो दसवीं नहीं ग्यारहवीं विशेषता जो है, कौन सी विशेषता? ग्यारहवीं विशेषता जो है वो क्या है, एकीकृत एवं स्वतंत्र न्यायपालिका। एकीकृत एवं स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायपालिका, ठीक है भाई, एकीकृत एवं स्वतंत्र न्यायपालिका है, एकीकृत एवं स्वतंत्र न्यायपालिका। यानी कि क्या है कि हमारे यहाँ तीन प्रकार के निकाय हैं, एक तो कार्यपालिका, एक विधायिका और एक न्यायपालिका। तो जैसा सरकार चलाने के लिए एक कार्यपालिका है, ऐसे ही हमारे यहाँ न्याय करने के लिए एक स्वतंत्र न्यायपालिका है। क्या है? एक स्वतंत्र न्यायपालिका। तो इतनी थोड़ी याद रख लेना इसको, इस पर ज़्यादा ध्यान मत दो। जिसमें सर्वोच्चता किसे दी जाती है, यानी कि केंद्र में, केंद्र में, केंद्र व देश में, केंद्र व देश में सर्वोच्चता दी जाती है, सुप्रीम कोर्ट को दी जाती है, जबकि राज्य में, राज्य में दी जाती है हाई कोर्ट को, परंतु देश में सबसे ज़्यादा किसे दी जाती है? सुप्रीम कोर्ट को दी जाती है। ठीक है भाई, हो गया इतना, बताइए जल्दी, क्लियर क्लियर इतना। चलिए अब बारहवीं विशेषता बताते हैं क्या है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, यानी क्या है, सार्वभौमिक वयस्क मत अधिकार, मत अधिकार, ठीक है भाई, सार्वभौमिक वयस्क मत अधिकार है, यानी कि हमारे यहाँ संविधान में जो है सार्वभौमिक वयस्क मत अधिकार है, यानी कि सभी व्यक्तियों को वोट डालने का अधिकार है जो 18 वर्ष की आयु पूरी कर चुका है, ठीक है भाई। तो उसमें क्या है, एक इकसठवां संविधान संशोधन हुआ था, इकसठवां संविधान संशोधन, संशोधन हुआ था इकसठवां, कब हुआ था? 1988 अधिनियम के अंतर्गत, और लागू कब हुआ था? उन्नीस सौ नवासी में लागू हुआ था। इसमें क्या कर दिया गया था कि मतदान की आयु जो थी 21 वर्ष से, 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी थी। अभी एसएससी जीडी में क्वेश्चन पूछा गया है, ये ये अभी क्वेश्चन जो है एसएससी जीडी में क्वेश्चन पूछ लिया गया बेटा, एसएससी जीडी में क्वेश्चन पूछ लिया गया, इसे भी नोट कर लेना आप लोग, ठीक है। आप टेंशन बिल्कुल ना लो, आपको सारे अधिकार बताए जाएंगे, जो भी विशेषताएं हैं संविधान की सारी बताई जा रही है एक एक करके, और उनके बारे में बताया जा रहा है कि ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है। हो गया इतना क्लियर, रब कर दें इसको। चलिए बारह हमारी विशेषता हो चुकी हैं, हम तेरहवीं विशेषता की तरफ हम चल रहे हैं, तेरहवीं विशेषता की तरफ चल रहे हैं। तेरहवीं और चौदहवीं विशेषता हम अब पढ़ेंगे। तेरहवीं विशेषता क्या है? एकल नागरिकता। तेरहवीं विशेषता क्या है?
एकल नागरिकता, यानी भारत में कैसी है, एकल प्रकार की नागरिकता है। यानी कि हमें यहाँ पर राज्य में जिसमें रह रहे हैं, अमेरिका जैसा नहीं है हमारे यहाँ। हमारे यहाँ पर एकल नागरिकता है जो कहाँ से ली गई है, कहाँ से ली गई एकल नागरिकता, ठीक है, कनाडा के संविधान से, यानी या ब्रिटेन, ब्रिटेन के संविधान से, ठीक है। एकल नागरिकता कहाँ से है, ब्रिटेन से, ठीक है। अब देखो क्या है एकल नागरिकता, मतलब हमारे यहाँ अमेरिका जैसा नहीं है कि हमें राज्य की नागरिकता भी लेनी पड़ेगी और प्लस हमें देश की नागरिकता लेनी पड़ेगी। मतलब अगर मैं यूपी में रहता हूँ, अगर मैं यूपी में रहता हूँ तो अगर मैं अमेरिका में होता या देश हमारा दोहरी नागरिकता होती तो मुझे पहले यूपी की नागरिकता लेनी और पड़ती और फिर मुझे भारत की नागरिकता लेनी पड़ती। परंतु हमारे यहाँ क्या है, एक ही नागरिकता का काम चल रहा है। क्या? क्योंकि हम भारतीय हैं, हमें गर्व है कि हम भारतीय हैं, ठीक है। अरे बात समझ में, हम गर्व है कि हम भारतीय हैं, इस तरीके से तो हम क्या हैं, भारतीय हैं, यह हमारी एकल नागरिकता है, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पर संविधान में, क्योंकि यहाँ एक ही बार एक ही नागरिकता ली जाती है। चौदह जो है वो स्वतंत्र निकाय है यहाँ, यानी कैसे हैं, स्वतंत्र निकाय भी हैं, यानी कि स्वतंत्र निकाय मतलब इसका मतलब क्या है, भारत संविधान में स्वतंत्र निकायों को मान्यता दी गई है, यानी निकायों को मान्यता दी गई। ऐसा नहीं है कि संसद, विधानसभा, विधायिका, संसद, विधानसभा, विधायिका, इन्हीं को ही मर्यादा दी गई। इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे निकाय भी हैं जिनको स्वतंत्रता दी गई, जैसे निर्वाचन आयोग, निर्वाचन आयोग हो गया, ठीक है भाई। दूसरा अगर हम बात करें तो सी ए जी हो गया, क्या हो चुका है, सी ए जी, ये स्वतंत्र निकाय है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, ठीक है। तीसरा अगर हम देखें तो यू पी एस सी हो गया, यू पी एस सी हो गया। चौथा अगर हम देखें तो राज्य लोक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग, ठीक है भाई। देखिए ये तीन प्रकार, एक तो होता है यूपीएससी, यूपीएससी एक होता है, एक होता है आपका, आ, आपका होता है, एक होता है एसपीएससी, ठीक है, एक एसपीएससी होता है और एक होता है, एक और होता है जो हम कहते हैं संयुक्त, संयुक्त यानी क्या होता है, एक संयुक्त होता है, मुझे उसका शॉर्ट की नहीं आ जा समझ में, संयुक्त लोक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग, आयोग यानी ये होता है राज्य लोक सेवा आयोग, ये होता है संघ लोक सेवा आयोग, ये राज्य लोक सेवा आयोग और ये आपका क्या होता है, संयुक्त लोक सेवा आयोग होता है। तो ऐसे हमें निकायों को भी स्वतंत्रता है, यानी कि ऐसा नहीं जो देश ने सरकार ने अपने निकाय हैं उन्हीं को स्वतंत्रता रखी है, तो कुछ ऐसे निकाय भी हैं जिनको हमें स्वतंत्रता है। तो ये भी एक हमारे यहाँ विशेषता है कि निकाय, स्वतंत्र निकाय भी हैं हमारे संविधान में। क्या है, स्वतंत्र निकाय भी हैं। क्लियर भाई, बताइए बताइए क्लियर? तो हो गया यहाँ तक, चौदह विशेषता हो चुकी हैं। फिर पंद्रहवीं विशेषता क्या है संविधान की, पंद्रहवीं विशेषता क्या है संविधान की कि यहाँ पर आपात प्रावधान भी है, आपातकालीन प्रावधान भी है। पंद्रहवीं विशेषता क्या है, आपातकालीन प्रावधान, आपातकालीन प्रावधान भी है हमारे यहाँ, यानी कि समय समय पर अगर कोई भी स्थिति खराब होती है कहीं भी तो हम उस पर आपातकाल लगा सकते हैं। ये हमारे यहाँ पर जैसे हमारा पहला आपात की हम बात करें तो राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रीय आपात। तो ये हमें जिम्मेदारी है राष्ट्रीय आपात की, ठीक है। कौन कहाँ से? तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ पचपन तक है। आर्टिकल तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ पचपन तक शक्ति दी गई है। दूसरा जो है वो हमारा क्या है? राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन या राज्य आपात कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? राज्य आपात। क्या कहते हैं बेटा? राज्य आपात कहते हैं इसको। और इसका जिक्र जो है वो तीन सौ छप्पन से लेकर तीन सौ उनसठ तक है। इसका जिक्र जो है तीन सौ छप्पन से लेकर तीन सौ उनसठ तक है। तीसरा जो हमारे यहाँ आपात है वो है वित्तीय आपात। क्या है? वित्तीय आपात, ठीक है। ये इसका जो जिक्र है वो आर्टिकल तीन सौ साठ में है, आर्टिकल तीन सौ साठ में। तो हमारे यहाँ यही प्रावधान है। अगर राष्ट्र पर कोई संकट आता है, राष्ट्र पर कोई संकट आता है तो हम राष्ट्रीय आपात लगा देते हैं। अगर राज्य में कोई संकट आता है, शासन नहीं चल पाता तो राष्ट्रपति शासन लगा देते हैं, राज्य आपात लगा देते हैं। अगर आर्थिक स्थिति खराब होती है, वित्तीय संकट होता है तो हम वित्तीय आपात लगाते हैं। ऐसी सुविधा भी जो है हमारे यहाँ पर है, ऐसी सुविधा भी हमारे यहाँ पर है जो संविधान में दी गई है। तो हमारा संविधान बहुत बढ़िया संविधान है, क्योंकि इसमें देखो कितनी विशेषताएँ हैं। इसलिए हमें संविधान की विशेषता पढ़नी पड़ेगी। इसलिए हमें संविधान को पढ़ने से पहले संविधान की विशेषता पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि हम जो चीज़ पढ़ रहे हैं, अगर आप नौकरी कर रहे हो, अगर आप पुलिस की तैयारी कर रहे हो तो आपको पुलिस की विशेषता पता होनी चाहिए। आप अगर टीचर बनना चाह रहे हो तो आपको टीचर की विशेषता, जब तो आप प्रभावित हुए हो तभी तो टीचर बनना चाह रहे हो आप लोग, ठीक है। अगर आप आई ए एस बनना चाहते हो तो आपको आई ए एस की विशेषता देखी होंगी आपने कहीं पर कि आई ए एस क्या कर सकता क्या नहीं कर सकता। अगर आप मतलब डिप्टी एस पी बनना चाहते हो तो डिप्टी एस पी को आपने देख रखा होगा कम से कम, ठीक है। तो आप जिस चीज़ में जाना चाहते हो आप उसकी विशेषता होती है। ऐसे ही अगर आप संविधान पढ़ना चाहते हो तो संविधान की पहले विशेषता आपको पता होनी चाहिए भाई, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमें ये पता होना चाहिए। ये विशेषता थी हमारी, पंद्रहवीं विशेषता थी। क्लियर? कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई शिकवा, कोई शिकायत नहीं होना चाहिए, ठीक है भाई। तो सोलहवीं विशेषता जो है वो क्या है? सोलहवीं विशेषता बेटा क्या है? सोलहवीं विशेषता है त्रिस्तरीय सरकार। क्या है? त्रिस्तरीय सरकार, यानी हमारा संविधान में क्या है? त्रिस्तरीय सरकार है। जैसे अगर हम बात करें भाग नौ में, भाग नौ में जो है वो क्या है? पंचायती राज। पंचायती राज, इसमें भी क्या है? त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय। बलवंत राय मेहता समिति याद आई होगी इतनी में, पढ़ाएंगे, सब्र करो। कब जोड़ा गया था भाग नौ? क्या जोड़ा गया था? तिहत्तर बा संविधान, संविधान संशोधन, संशोधन, संविधान संशोधन कब जोड़ा गया था? उन्नीस सौ बयानवे में। लागू कब हुआ था? लागू कब हुआ था भाई जल्दी बता दो। लागू चौबीस कब हुआ था? चौबीस अप्रैल और उन्नीस सौ तिरानवे को, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हो गया था, ठीक है। भाग नौ ए, भाग नौ ए शहरीकरण क्या है? शहरीकरण जो निकाय चुनाव होते हैं ये भी क्या है आपका? ये भी कैसा है? त्रिस्तरीय। कैसा है? त्रिस्तरीय। ये कब जोड़ा गया था? चौहत्तर बा संविधान संशोधन, संविधान संशोधन, ठीक है भाई, संविधान संशोधन कब? उन्नीस सौ बयानवे में, ये भी बयानवे, मगर लागू कब हुआ था ये भी बेटा? ये हुआ था एक जून, एक जून उन्नीस सौ तिरानवे को ये लागू कब हुआ था? एक जून। तो ये बा, बात रखना, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, एक जून उन्नीस सौ तिरानवे, ये बयानवे में, ये भी बयानवे। तो आप ये देखिए लागू डेट अलग है और वैसी डेट अलग है, ठीक है भाई। तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये भी एक हमारी संविधान की विशेषता है, ठीक है। ये भी हमारे संविधान की क्या विशेषता है? त्रिस्तरीय सरकार होना, ठीक है। और अंतिम विशेषता जो है वो क्या है, जो अभी हाल ही में हमने देखी है, अंतिम विशेषता जो है वो क्या है, जो हाल ही में हमने अभी देखी है, क्या है यहाँ पर? सहकारी समितियाँ। यहाँ पर सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा भी दिया गया है। यहाँ पर क्या करा गया है? सत्रहवीं विशेषता जो है वो क्या है? सत्रहवीं विशेषता क्या है? सहकारी समितियाँ, सहकारी समितियाँ। मतलब यहाँ पर क्या था कि सत्तानवा संविधान संशोधन हुआ, कब हुआ? सत्तानवा संविधान संशोधन 2011 में, ठीक है भाई। और ये इसमें क्या जोड़ा गया? इसमें भाग नौ ए, भाग नौ बी, सॉरी भाग नौ बी जोड़ा गया, भाग नौ बी जोड़ा गया। और इसमें क्या गया? सहकारी समितियों को, यानी किसको? सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा, संवैधानिक दर्जा व संरक्षण, व संरक्षण प्रदान किया गया इसमें, ठीक है भाई। तो हमारी ये विशेषता है, क्या है ये वाली विशेषता हमारी, क्लियर। सहकारी समिति और उन सत्तानवे संविधान संशोधन दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह में हुआ था और ग्यारह नौ भाग नौ बी में सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया, क्लियर। अब हम यहाँ बात कर लेते हैं, ये तो हो गई हमारी विशेषता। अब हम इनको समझने के साथ साथ अब एक बार लिख लेते हैं, अब एक बार लिख लेते हैं अंत में क्या क्या विशेषता है। सत्रह तो लिखनी है, कोई दिक्कत नहीं है, सत्रह तो लिखनी है, आप लिखते रहो हैंड टू हैंड। अगर हम पहले लिखें, पहली विशेषता लिखें तो क्या है? विस्तृत संविधान, विस्तृत संविधान। दूसरी विशेषता अगर हम बात करें तो क्या है हमारे यहाँ, हमारी दूसरी क्या है, दूसरा अगर हम बात करें यहाँ पर तो दूसरी कौन सी है? पहले तो विस्तृत बता दी थी मैंने आपको, दूसरी क्या थी? विभिन्न, विभिन्न क्या था? विभिन्न स्रोतों, स्रोतों का आधार। तीसरी क्या थी? मूल अधिकार, क्या है? मूल अधिकार। चौथी पे जो है वो क्या है? D P S P, D P S P, D P S P. फिर पांचवें में क्या है हमारी? मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य, ठीक है, मूल कर्तव्य हो गए। छठी विशेषता जो है, छठी विशेषता, छठी विशेषता क्या है? जल्दी बताओ, छठी विशेषता क्या थी? पांच तो हो गई हमारी। छठी विशेषता क्या थी? एकात्मकता की ओर झुकाव। क्या था? एकात्मकता की ओर झुकाव, झुकाव, एकात्मकता की ओर झुकाव, ठीक है। अगर हम सातवीं बात करें, सातवीं जो बात थी वो क्या थी? नम्यता और अनम्यता, नम्यता और अनम्यता, अनम्यता। आठवीं विशेषता क्या थी? सरकार का संघीय स्वरूप, सरकार का संघीय स्वरूप, ठीक है। नवी विशेषता जो थी वो क्या थी? नवी थी संसदीय प्रभुत्ता, संसदीय समप्रभुत्ता, ठीक है। दसवीं विशेषता क्या थी? एकीकृत एवं स्वतंत्र न्याय न्यायपालिका, एकीकृत एवं स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायपालिका। ग्यारहवीं क्या थी? ग्यारहवीं हमारी क्या थी? धर्म, एक धर्मनिरपेक्ष, एक धर्म निरपेक्ष राज्य, ठीक है। बारहवीं विशेषता जो थी वो क्या थी? बारहवीं थी सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार अधिकार। तेरहवीं विशेषता जो थी, तेरहवीं विशेषता, तेरहवीं विशेषता क्या थी? स्वतंत्र, तेरहवीं विशेषता थी एकल नागरिकता, एकल नागरिकता। चौदहवीं विशेषता क्या थी? स्वतंत्र निकाय, स्वतंत्र निकाय। पंद्रहवीं विशेषता क्या थी? पंद्रहवीं विशेषता आपात उपबंध, आपात उपबंध, ठीक है। सोलहवीं क्या थी? सोलहवीं, सोलहवीं थी त्रिस्तरीय सरकार, त्रिस्तरीय सरकार, ठीक है भाई। सत्रहवीं क्या थी? सहकारी समितियां, सहकारी समितियां, ठीक है भाई। तो ये हमारी हो गई सत्रह की सत्रह विशेषताएं। तो संविधान की जो हमारी क्या है ये सत्रह विशेषताएं, इनको एक बार पढ़ लेना, रट लेना, बिल्कुल रट्टा मार लो, इनमें तो एक क्वेश्चन मिल जाता है, ठीक है भाई। और इनको आज हमने समझ भी लिया। तो आज का सेशन केवल इतना ही रहेगा क्योंकि क्लास बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। कल जो पढ़ेंगे हम, कल पढ़ेंगे भारत संविधान के विदेशी स्रोत, ठीक है, भारत संविधान के विदेशी स्रोत, ठीक है। फिर हम पढ़ने वाले हैं, फिर हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट क्लास जो पढ़ने वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं अनुसूची, फिर पढ़ेंगे हम भाग, और फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे भाग वन, फिर भाग टू, भाग थ्री, भाग फोर, फिर इस तरीके से हम आगे बढ़ते चले जाएंगे संविधान को, ठीक है। तो सेशन अगर आपको पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में शेयर करें, और पहली बार जो भाई चैनल से जुड़े हुए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत।